हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। आपके Deled 4th semester की Shanti shiksha की क्लास में आज मैं आपका नया चैप्टर शुरू करने जा रही हूँ, दार्शनिक चिन्तन एवं शांति, जिसके अंतर्गत आपके दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। एक तो भारतीय दर्शन और दूसरा आपका रहेगा महात्मा गांधी के दार्शनिक जो विचार रहे थे शिक्षा वगैरह को लेकर के, वो क्या है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि दर्शन क्या होता है। तो दर्शन का अगर हम शाब्दिक अर्थ देखें तो दर्शन मीन्स क्या निकल के आएगा? दर्शन यानी कि देखना या फिर क्या हो जाएगा, जानना। आपने शायद शायद एक वर्ड सुना होगा, दर्शन शास्त्र। दर्शन शास्त्र क्या है? तो दर्शन शास्त्र एक ऐसा शास्त्र आप बोल सकते हैं जिसके अंतर्गत जो भी चीज़ें यथार्थ में है, यथार्थ का मतलब जो वास्तविकता में चीज़ें हैं, प्रकृति जो भी है यानी कि आसपास जो भी चीज़ें दिख रही हैं, ईश्वर, आत्मा, परमात्मा, इन सभी के बारे में जानना, इन सभी का व्याख्यान करना, ये सब आ जाता है दर्शन शास्त्र के अंतर्गत। और इस दर्शन शास्त्र में जो जीवन का अंतिम लक्ष्य माना गया है वो क्या माना गया है? मोक्ष की प्राप्ति। ठीक है, यानी कि ईश्वर में मिल जाना ही क्या है, इसका लक्ष्य है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं भारतीय दर्शन की कि भारतीय दर्शन क्या है। तो भारतीय दर्शन से तात्पर्य सत्य के स्वरूप का अनावरण करना है। अनावरण का मतलब है सत्य को खोलना कि सत्य क्या है। और जो भारतीय दर्शन में है, भारतीय दर्शन में सत्य किसको माना जाता है? तो भारतीय दर्शन में सत्य माना जाता है आत्मा को। ठीक है, आत्मा को परमात्मा से मिलन यानी कि ब्रह्म से मिलन हो जाएगा। तो वही क्या है, यहाँ सत्य जो माना गया है आत्मा को या फिर ब्रह्म को सत्य यहाँ पर माना गया है। इसी कारणवश हम कह सकते हैं कि भारतीय दर्शन का जो आधार है वो क्या है, आध्यात्म यहाँ पर भारतीय दर्शन का आधार है। यानी कि यहाँ पर भारतीय दर्शन में जो अंतिम लक्ष्य रहेगा जीवन का वो क्या रहेगा, मुक्ति यानी कि ब्रह्म से मिलन हो जाना। आगे आते हैं भारतीय दर्शन की विशेषताएं क्या क्या हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा भी जा चुका है आपसे। तो भारतीय दर्शन की पहली विशेषता रहेगी धर्म, आचरण एवं शुद्धि इसका व्यवहारिक स्वरूप है। दूसरा रहेगा पॉइंट कि अध्यात्म भारतीय दर्शन के प्राण है, जैसा अभी बता दिया था कि अध्यात्म ही इसका आधार है तो उसके प्राण हो जाएँगे। ये थर्ड पॉइंट में है कि आत्मा के अस्तित्व को ये स्वीकार करते हैं। ठीक है, और लास्ट में मानते हैं कि आत्मा का किससे मिलन हो जाना, ब्रह्म से मिलन हो जाना, इनके क्या है वहाँ पर मोक्ष मिल जाएगा। ठीक है, इसके बाद आते हैं इनका जो लक्ष्य है वो क्या है, मुक्ति या फिर मोक्ष होता है। जीवन का जो अंतिम लक्ष्य है वो क्या है, मुक्ति या मोक्ष है। ये समस्त जगत को बांध करके रखता है भारतीय दर्शन, क्योंकि ये कौन सी इनकी पंक्तियां हैं, वसुधैव कुटुंबकम। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में मैंने ये इंक्लूड किया है कि वसुधैव कुटुंबकम की जो कल्पना है इसको भी साकार करते हैं। यानी कि वसुधैव मतलब पूरी वसुधा क्या है, एक कुटुंब है, परिवार है, पूरी वसुधा को परिवार मानते हैं। तो वसुधैव कुटुंबकम को ये मान करके चलते हैं। इसी कारणवश जो पूरा संसार है उसको क्या मानते हैं, एक उसमें ये बांधे हुए रखे हैं। इसके बाद भारतीय दर्शन में चार पुरुषार्थ हैं, कौन-कौन से, पहला धर्म, दूसरा अर्थ, तीसरा काम और चौथा क्या है, मोक्ष। तो इन चीज़ों को याद रखिएगा।
आगे आते हैं भारतीय दार्शनिक व्यवस्था। तो दो टाइप से है ये, पहली है नास्तिक दर्शन और दूसरा है आपका आस्तिक दर्शन। नास्तिक यानी कि जो ईश्वर में आस्था नहीं रखते उनको नास्तिक बोला जाता है, और जो ईश्वर में आस्था रखते हैं उनको आस्तिक बोला जाता है। तो नास्तिक दर्शन में दो पार्ट है आपके, पहला है जैन दर्शन और दूसरा आ जाएगा बौद्ध दर्शन। ऐसे ही बात करते हैं आस्तिक दर्शन की, तो इसमें पहला है आपका सांख्य, इसमें छह आते हैं टोटल, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, मीमांसा दर्शन और वेदांत दर्शन। अब देखो इन सब दर्शन से आपसे बहुत ज़्यादा डीप क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, सिर्फ आपको इतना याद रखना है कि कौन से दर्शन के प्रणेता कौन है। जैसे कि आपके सांख्य दर्शन जो है, सांख्य दर्शन के प्रणेता हैं कपिल मुनि, योग दर्शन के हैं पतंजलि। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका योग दर्शन, क्योंकि यहाँ से आपसे काफ़ी सारे क्वेश्चन वैसे भी पूछ लिए जाते हैं, अष्टांग योग वगैरह ये भी आ जाते हैं आपके, तो ये ध्यान रखना। योग दर्शन के प्रणेता कौन है? योग दर्शन के प्रणेता है पतंजलि। इसके बाद न्याय दर्शन के हैं गौतम, वैशेषिक दर्शन के हैं कणाद, मीमांसा के हैं जैमिनी और वेदांत दर्शन के हैं बादरायण, ठीक है, ये याद रखिएगा। इधर मैंने लिखे हुए हैं प्रणेता और इधर आप, ये आपके इधर रहे प्रणेता और इधर लिखे हुए दर्शन। तो उम्मीद है समझ में आ गया होगा। यहाँ से आस्तिक दर्शन से आप सिर्फ क्या याद करेंगे, दर्शन का नाम और उनके प्रणेता, ठीक है। आस्तिक दर्शन में आपके टोटल छह दर्शन आए हुए हैं, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, मीमांसा और वेदांत। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है आपका, नेक्स्ट आगे आइएगा जैन दर्शन। तो जैन दर्शन की बात कर लेते हैं। जैन दर्शन क्या है? जैन दर्शन यानी कि जैन धर्म से जुड़ा हुआ है। जैन धर्म ही आप, जैन धर्म में जो भी दार्शनिक बातें की गई हैं वो क्या हो जाएंगी, जैन दर्शन में आ जाएंगी। जैन धर्म के प्रवर्तक कौन है? तो ऋषभदेव हैं। चौबीसवें तीर्थंकर थे जैन धर्म के महावीर स्वामी। अगर हम बात करते हैं तेईसवें तीर्थंकर के, तो वो थे आपके पार्श्वनाथ, ठीक है। इन्होंने चार महाव्रत बताए थे, क्या है? तो पहला है सत्य, दूसरा अहिंसा, तीसरा अस्तेय और चौथा था अपरिग्रह, ठीक है। सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह की ये शिक्षा देते हैं। चार महाव्रत अगर आपसे जैन धर्म के पूछे जाए तो यही चार महाव्रत हैं, सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह। दो प्रकार की हिंसा को उन्होंने व्यक्त किया है कि हिंसा जो है वो इनके लिए, इनके हिसाब से दो प्रकार की है। पहली है कसाय। कसाय में क्या होता है कि लोभ और माया में पड़कर के किसी का अपमान या क्षति कर देना, वो कसाय होती है। और दूसरी है अयत्नाचार। तो अयत्नाचार में क्या होता है, असावधानी से हुई हिंसा, जैसे कि जानबूझ के नहीं की है, कुछ असावधानी हमसे हुई है और उसमें कुछ हमसे हिंसा हो जाए तो वो आती है किसमें, अयत्नाचार में, ठीक है। और लोभ माया के यानी कि आप जानबूझ के कर रहे हैं, आपको किसी चीज़ की आकांक्षा है तब आप आकर के कोई हिंसा कर रहे हैं, तो वो आपकी आ जाएगी कसाय में।
इसके बाद बात करते हैं बौद्ध दर्शन की। बौद्ध धर्म के जो प्रवर्तक हैं वो कौन है? गौतम बुद्ध हैं, जिनको हम महात्मा बुद्ध के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इन्होंने क्या दिए थे? तो इन्होंने चार आर्य सत्य बताए हुए हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं कि महात्मा बुद्ध के चार आर्य सत्य कौन कौन से हैं। तो पहला इन्होंने बोला था कि संसार जो है वो कैसा है? दुखमय है, दुख है चारों तरफ, और जब दुख है तो दुख का कोई ना कोई कारण भी है। तो दूसरा पॉइंट है दुख का कारण है। अगला इन्होंने बोला है दुख निरोध है, यानी कि दुख को समाप्त किया जा सकता है। और चौथा इसका है कि दुख निरोध का भी एक उपाय है, दुख को ख़त्म करने का भी कोई ना कोई उपाय ज़रूर है। तो ये चार आर्य सत्य इनके ध्यान रखिएगा। इसके बाद आते हैं स्वामी विवेकानंद का दार्शनिक चिंतन। इन्होंने क्या कहा गया है इनके द्वारा? तो जो स्वामी विवेकानंद हैं, ठीक है, इनका पहले तो मैं इनका बचपन का नाम बता देती हूँ। इनका बचपन का नाम क्या है? नरेंद्र नाथ, नरेंद्र दत्त। ठीक है, क्या नाम है इनके बचपन का? नरेंद्र दत्त। चलो, अब विवेकानंद जी ने जो कहा था, इन्होंने क्या कहा था कि हमें ऐसी शिक्षा देनी चाहिए जिसके द्वारा चरित्र का गठन हो, मन और मन का बल बढ़े, बुद्धि का विकास हो और स्वावलंबी हो। ठीक है, देखो दार्शनिक चिंतन में मैंने आपको क्या चीज़ें बताई हैं कि दार्शनिकता में है क्या कि जो भी सत्य है, जो भी आसपास है, प्रकृति में जो भी चीज़ें हैं, उनकी व्याख्या करना किस कैसे ढंग से होगी, तर्कपूर्ण ढंग से हो, हर किसी प्रकार से हो। तो सीधी सी बात है, शिक्षा यहाँ पर अहम रोल अदा करेगी। तो सीधी सी बात ये बोली गई है कि शिक्षा किस प्रकार की होनी चाहिए। तो जो भी दार्शनिक आए हुए हैं, भारतीय दार्शनिक, उन्होंने ये ज़रूर बताया है कि शिक्षा यहाँ पर किस प्रकार की हो, कैसे वो एक चरित्र का या व्यक्तित्व का निर्माण करे। तो उसी में आपका स्वामी विवेकानंद के द्वारा कहा गया है कि हमें ऐसी शिक्षा देनी चाहिए या हमें एक ऐसी शिक्षा चाहिए जिसके द्वारा चरित्र का गठन हो, मन का बल बढ़े और बुद्धि का विकास हो, वह जो भी बच्चा है या व्यक्ति है वो कैसा बने, स्वावलंबी बने। ठीक है, विवेकानंद के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट एक ये है कि इन्होंने किसकी स्थापना की थी, तो इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। स्वामी विवेकानंद जी का जो गुरु, स्वामी विवेकानंद जी के जो गुरु हैं उनका नाम आप लोग कमेंट सेक्शन में टाइप करिएगा कि कौन इनके गुरु हैं, पूछ लिए जाते हैं कभी कभार। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि स्वामी जी ने अपने विचारों से विश्व में शांति एवं समाज कल्याण जो रखा है उसकी विशेष भूमिका निभाई है। आपने पता, आपको पता है कि इन्होंने कहा यूएसए में जाकर बहुत अच्छा एक भाषण दिया था। ठीक है, इन्हें बोलने के लिए बहुत कम समय दिया गया था, लेकिन जब इन्होंने बोलना शुरू किया तो फिर ये काफ़ी टाइम तक देते रहे थे वो अपना जो भी इन्हें पॉइंट रखने थे वहाँ पर। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि इन्होंने अपने प्रयास से या अपने जो भी विचार हैं उसके द्वारा पूरे विश्व में शांति लाने का जो है प्रयास किया है। इसके बाद आते हैं रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में। रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा है कि सर्वोच्च शिक्षा वही है जो संपूर्ण सृष्टि से हमारे जीवन का सामंजस्य स्थापित करती है।
ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, या चाहे वो विवेकानंद की रही हो चाहे वो रविन्द्रनाथ टैगोर की, सीधे सीधे आपसे पूछ लिया जाता है कि यह कथन किसका है, ठीक है, या फिर आपको दे दिया जाएगा कि रविन्द्रनाथ टैगोर का दार्शनिक चिंतन लिखिए। तो जैसे भी क्वेश्चन आया आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए। तो टैगोर के अनुसार है कि सर्वोच्च शिक्षा वही है जो संपूर्ण सृष्टि से आसपास जो भी चीज़ें हैं, समाज से हमारे जीवन का क्या तालमेल बिठाती है, सामंजस्य स्थापित करती है। गांधी दर्शन आपके सेमेस्टर के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है, गांधी दर्शन या फिर गांधी जी के दार्शनिक विचार। तो गांधी जी के जो दार्शनिक विचार हैं उनसे, उसके अंतर्गत इन्होंने काफ़ी सारे पॉइंट रखे हैं। पहला, सत्य को ये बहुत मानते थे, अहिंसा, विनम्रता, अभय, अस्तेय, अपरिग्रह, ईश्वर में विश्वास, ये सब इनके विचार हैं गांधी जी के। इन्होंने शिक्षा के अर्थ में क्या बोला है गांधी जी ने कि गांधी जी के अनुसार जो शिक्षा है कि उन्होंने कहा है कि शिक्षा से मेरा तात्पर्य या शिक्षा से मेरा अभिप्राय ऐसी शिक्षा से है जो बालक के शरीर, मन और आत्मा का सर्वांगीण विकास करे। गांधी जी ने कहा है कि शिक्षा जो है वो ऐसी होनी चाहिए जो किसी बालक के शरीर, मन, आत्मा का सर्वांगीण विकास करे। इनकी डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है शिक्षा को लेकर के, तो इसको ध्यान रखना। और ये पूछ भी ली जाती है सीधे सीधे, तो ध्यान रखना, जैसे आपको आत्मा का सर्वांगीण विकास मिल जाए वैसे समझ जाना किसने दी है, महात्मा गांधी ने दी है, ठीक है। अब महात्मा गांधी के अनुसार हम शिक्षा के उद्देश्य देख लेते हैं। तो इनका सबसे पहला उद्देश्य यही था शिक्षा का। आपने शायद वर्धा शिक्षा पढ़ी थी, वर्धा योजना, बेसिक शिक्षा जो गांधी जी के द्वारा दी गई थी, उसमें इन्होंने किसको महत्वपूर्ण स्थान दिया था, हस्तकला को। और क्यों दिया था? क्योंकि इनका ये मानना था कि जो शिक्षा है वो ऐसी कर दी जाए कि हर एक व्यक्ति बाद में जाकर के शिक्षित होने के बाद अपनी आजीविका खुद मतलब आजीविका के जो भी चीज़ें उसको ज़रूरत पड़ेंगी अपने जीवन से जुड़ी हुई, उनके लिए वो खुद उत्तरदायी हो, खुद वो मतलब कि एक तरीके से कुछ ना कुछ कार्य वो कर सके, अपनी जीविकोपार्जन के लिए कुछ ना कुछ अपना कोई भी काम है वो खोल सके या उसको स्टार्ट कर सके। तो इनका मतलब पहला पॉइंट तो आप इसमें यही लिख देंगे कि शिक्षा का जो उद्देश्य है इनके अनुसार वो यही है कि जीविकोपार्जन के लिए तैयार करना, ठीक है, उसकी आजीविका के जो साधन है वो तैयार हो जाएं। दूसरा है उसके चरित्र का निर्माण भी हो। तीसरा सर्वांगीण विकास आया था ना शिक्षा में, तो बस उसमें आप अलग-अलग पॉइंट लिख सकते हो, शारीरिक विकास, मानसिक विकास, ठीक है, सामाजिक विकास, नैतिक विकास, कई सारे पॉइंट्स लिख देंगे इसमें। और इसका इनका चौथा पांचवा पॉइंट रहेगा कि इनका जो मुख्य उद्देश्य था इनके द्वारा जो शिक्षा दी जाए दी जाएगी उसमें ये था कि ये हस्तकला के बारे में जानकारी देना चाहते थे, हस्तशिल्प के बारे में, जिससे क्या है अपने जो कुटीर उद्योग वगैरह हैं लोग अपने खोल सकें और आत्मनिर्भर यानी कि स्वयं पर निर्भर बन सकें, यानी कि किसी दूसरे पर डिपेंड है, कोई उनको काम सिखा रहा है, दे रहा है, ऐसा हम पाठ्यक्रम में ही शामिल कर दें कि बच्चा शुरुआत से ही उसको सीखता हुआ चले। तो ये थे इनके शिक्षा के, वो बेसिक शिक्षा के जनक या बुनियादी शिक्षा के जनक पूछ लिए जाते हैं। तो बेसिक शिक्षा, बुनियादी शिक्षा और वर्धा शिक्षा, इन सभी के जनक ये सब एक ही है, बस नाम अलग-अलग हैं। तो ये इसके जनक कौन है? महात्मा गांधी हैं। ठीक है, इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि महात्मा गांधी के अनुसार पाठ्यचर्या में क्या शामिल होना चाहिए? हस्तशिल्प शामिल होना चाहिए और इसको केंद्रीय स्थान देना चाहिए कि बाद में जाकर यही एक महत्वपूर्ण काम करेगा। इसके बाद आते हैं बेसिक शिक्षा के महत्वपूर्ण बिंदु कौन-कौन से हैं। तो बेसिक शिक्षा जो उन्होंने चालू करी थी उसका सबसे इम्पोर्टेंट बिंदु यही पहला तो यही था कि ये अनिवार्य व निःशुल्क शिक्षा थी सात से चौदह वर्ष के लिए बच्चों के लिए। दूसरा था कि हस्तकला आधारित शिक्षा थी और शिक्षा इसमें शिक्षा का जो माध्यम था वो कौन सा था? मातृभाषा थी, यानी कि मातृभाषा में शिक्षा दी जानी चाहिए बच्चों को। और चौथा इसका था कि इसका पहला मतलब इम्पोर्टेंट या मुख्य उद्देश्य था कि आत्मनिर्भर बनाना, ठीक है, यानी कि खुद पर ही डिपेंड बने, अपने पैरों पर, एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि अपने पैरों पर जो है व्यक्ति वो खड़ा हो जाए। अगला आता है कि महात्मा गांधी ने शांति की स्थापना के लिए कौन-कौन से प्रयास किए या उन्होंने शांति की स्थापना करने के लिए कैसे आचरण पर बल दिया। आचरण का मतलब है कि व्यवहार, कि आप किस तरीके का व्यवहार करें कि विश्व में या आपके जो जिस समाज में आप रह रहे हैं उसमें शांति स्थापित हो जाए। तो देखो गांधी जी जो थे वो किसके पुजारी थे? तो सत्य व अहिंसा के पुजारी थे, यानी कि सत्य को मानते थे और अहिंसा को। आपने देखा होगा जितने भी गांधी जी के आंदोलन वगैरह रहे हैं वो क्या थे आपके, ऐसे ही थे, अहिंसा वाले, ठीक है। जैसे सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन आप लोगों ने सुने होंगे ना, तो उसमें क्या था, मतलब उनका ये नहीं था कि हिंसा विंसा करके ही अपनी बात जो है मनवाओ, अहिंसा करके भी, यानी कि बिना मारपीट के इन सब के भी आप अपनी बात को मनवा सकते हैं। तो देखो इन्होंने पहला क्या बताया था, इन्होंने ये बोला था कि सत्य बोलो, यानी कि सत्य जो भी है सच बोलना चाहिए हमेशा। सत्य बोलने से तात्पर्य केवल ऐसा भी नहीं है कि आप बस अपने विचारों से ही मतलब या केवल सच ही बोल रहे हैं, बल्कि आपको अपने उत्तरदायित्वों के प्रति, कर्म के प्रति भी कैसा रहना चाहिए, ईमानदार रहना चाहिए, उनका सत्यता से पालन करना चाहिए। दूसरा है कि जीवन में अहिंसा पर विशेष बल दें, हिंसा जितना हो सके वो ना करें, ठीक है। संयमित आचरण अपनाने पर बल दिया है कि जो आपका आचरण रहे वो कैसा रहे, संयमित रहे। क्षमाशीलता पर बल दिया है कि अगर हो सके जितना उस दूसरे व्यक्ति को क्या करें, क्षमा करें, ठीक है। आजकल या आजकल क्या है कि लोगों में सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो यही चीज़ नहीं पाई जाती है। ज़रा ज़रा सी बात पर भी क्या है, एकदम उग्र हो जाते हैं। मान लीजिए कि आप रास्ते में जा रहे हैं और आपकी बाइक से किसी दूसरे की बाइक टकरा गई पीछे, हल्की सी टकराई, लेकिन फिर भी क्या है, एकदम से गाली गलौज पर उतर आएंगे। ये नहीं कि चलो हाँ सॉरी बोल दिया उसने, ठीक है माफ़ कर दो उसको। क्षमाशीलता को विशेष स्थान देना चाहिए जीवन में। और नेक्स्ट पॉइंट है कि किसी विरोधी का सामना होने पर उसे प्रेम से जीतने का प्रयास करें। कोई आपका ऐसा व्यक्ति मिल रहा है जिस जो क्या है आपका विरोधी है, आपको एक तरीके से विचारों से आपका दुश्मन है, वो उसके विचार अलग हैं, आपके विचार अलग हैं, तो प्रयास किया जाए कि उसको प्रेम से जीता जाए, लड़ाई झगड़े वहाँ शुरू ना कर दिए जाएँ, ठीक है। और लास्ट पॉइंट रहेगा संतोष व सत्याग्रह को अपनाएं, जो कि शायद यहाँ पर भी आपका हो रहा था, अहिंसा को अपनाएं, ठीक है। तो ये गांधी जी के विचार हैं कि अगर आपको शांति बनाए रखनी है तो ये आचरण अपनाने चाहिए। अब मान लीजिएगा कि आप अहिंसा को नहीं अपना रहे हैं, हिंसा को अपना रहे हैं, तो वहाँ पर क्या होगा? जाहिर सी बात है जब आप हिंसा करना शुरू कर देंगे तो कहीं ना कहीं वहाँ क्या बनने लगेगी, अशांति जन्म ले लेगी, लेगी या नहीं लेगी? तो बस यही चीज़ें क्या है, हमें छोड़नी है, अशांति, ठीक है। चलो आज फिर मैं इतना ही रखती हूँ। नेक्स्ट क्लास में आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है तनाव और आपका जो अष्टांग योग वगैरह दिए गए हैं वो मैं शुरू करूँगी, ठीक है। ज़्यादा चैप्टर नहीं रह गए, इसके बाद आपके दो चैप्टर तीन चैप्टर और बचे होंगे, तो जल्दी ही आपका इसका सिलेबस खत्म हो जाएगा। चलिए, thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.